Yodha के धमाकेदार teaser के बाद उसी को एक्सटेंड करते हुए एक फाइनल Trailer आया है और आपको बता दूं कि Yodha के Trailer के पहले ही बुक माई शो पर इसके 30 के इंटरेस्ट हो भी गए हैं। सो कहीं ना कहीं पर यह मूवी हाइप जनरेट कर तो रही है। बाकी Trailer आया है तो थोड़ी सी बात भी कर लेते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Yodha के एक मिनट के teaser ने जिस तरह से हाइप क्रिएट की थी उससे यही लग रहा था कि हमें Action और थ्रिल का मस्त सा माहौल देखने को मिलेगा। एंड सच बोलूं तो इसके Trailer को देखने के बाद मेरी हाइप और इस फिल्म से उम्मीदें और भी ज्यादा बढ़ चुकी है, जिसके रीजन भी मैं आपको बताता हूं। पहला तो इसका Action जो teaser Trailer में काफी अच्छा लग रहा है। स्पेशली इस Trailer में लास्ट का इलेक्शन कमीशन ऑफिस में वन टेक Action सीन देख लो, भाई मजा आ गया। दूसरा कि ये फिल्म शेरशाह के मेकर्स की तरफ से ही आ रही है और शेरशाह मूवी कैसी थी मुझे अलग से बताने की जरूरत नहीं है। और तीसरा कि इसमें Siddharth Malhotra का टैलेंट पूरी तरह यूज हो रहा है, चाहे Action हो, रोमांस हो या ड्रामा, हर जॉनरा में फिट है ये बंदा। अब यहाँ स्टोरी बेस्ड होगी एक नहीं दो Plane हाईजैक्स पे, जो मैंने आपको teaser के वक्त भी बताया था कि पहला हाईजैक रोकने में शायद वो पहले नाकामयाब रहे, जिसके वजह से उसकी वर्दी वगैरह छीन ली जाए। एंड now इस Trailer से पता चल रहा है कि अपने आप को प्रूव करने के लिए और अपनी वर्दी को वापस पाने के लिए ये दूसरी बार भी एक ऐसे Plane में जाएगा जो हाईजैक होने वाला है। बट एक डायलॉग जब बोला जाता है कि संदिग्ध हाईजैकर एक भारतीय फौजी होने की आशंका जताई जा रही है, यह कुछ ना कुछ ट्विस्ट तो जरूर है भाई साहब, जिसका खुलासा फिल्म में ही होगा कि क्या खुद इस फिल्म का हीरो ही Plane हाईजैक करेगा या वो इसलिए उस Plane के अंदर है क्योंकि उसको पता है कि कुछ टेररिस्ट उस Plane में सफर कर रहे हैं जिनको पकड़ना जरूरी है। तो भाई साहब ये मूवी ट्विस्ट एंड टर्न से भरी हुई होगी फॉर श्योर। एंड ज्यादातर इसके Action एक Plane में है, यानी ये हवा में चल रहे हैं, तो शायद और भी मजा आए, क्योंकि इधर इंडियन फिल्म्स में ऐसा बहुत कम देखने को या ना के बराबर देखने को मिलता है। ऊपर से यहाँ हवा में Action तो एक तरफ है भाई, दो मिनट नौ सेकंड के आसपास का एक सीन है जहां Plane के एक इंजन में आग लग चुकी है, that might get crashed. अब देखो सुपरमैन तो अपने यहाँ है नहीं कि नीचे से ऐसा हाथ लगाकर Plane को सेफ लैंड करवा दे, तो उसको भी बचाने की जिम्मेदारी अपने हीरो पर ही आएगी, जो अगेन एक ट्विस्ट है कि कैसे बचाएगा, क्योंकि दो मिनट अठारह सेकंड पे देखोगे तो Plane लैंड हो चुका है एंड वहां से स्लाइड होने वाला राफ्ट भी बाहर निकल चुका है, जहां से गोलियां चलाते हुए अपना हीरो स्लो मोशन में बाहर निकलेगा। तो भाई देखने में मजा तो आने वाला है। वैसे एक डायलॉग काफी टच कर गया कि अब इस शरीर पर या तो Yodha का यूनिफॉर्म होगा या फिर तिरंगा। एंड ये डायलॉग पक्का इंटरवल या इंटरवल के बाद आएगा जब वो दूसरी बार Plane में होगा। वैसे Trailer से इतना तो पता लग रहा है कि यहाँ Plane में Action तो होगा ही, लेकिन नीचे जमीन पर भी अच्छा खासा Action हमें देखने को मिलेगा। और मुझे personally hand to hand combat देखने में ज्यादा मजा आता है, तो वो भी इस फिल्म में है। सो होप्स तो हाई है। अब पंद्रह मार्च को ये मूवी थिएटर में कितना और कैसा कमाल करती है वो तो देखना पड़ेगा। बाकी आप बताओ आपको कैसा लगा Trailer, कमेंट करो और सब्सक्राइब भी कर दो भाई लोग। वन मिलियन करवाने हैं कि नहीं, करो जाओ। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।